हेलो जी, नमस्कार। cp mushroom farm में आप सबका स्वागत है। आज ये आपको 20 दिन लगभग होने वाले हैं। ये मेरे oyster फ्लोरिडा की तीन स्पीसीज़ मैंने लगाई हैं और लगभग आज लगभग 20 दिन हो गए हैं। और ये माइसिलियम रूम में लगभग लगभग ये अभी तैयार हो गए हैं इसको फ्रूटिंग रूम में शिफ्ट करने के लिए। और आप स्टेटस देख लीजिए, ये माइसिलियम इसमें लगभग पूरी तरह फैल चुका है लगभग सभी बैगों में। और अभी एक दो दिन में इसमें पिन हेड्स आ जाएंगे, तो बस उसके पिन हेड आने से पहले हमको इसको शिफ्ट करना पड़ेगा फ्रूटिंग रूम में, क्योंकि अभी इस ये रूम को हमने पूरी तरह से बंद रखा है ताकि इसमें ऑक्सीजन बिल्कुल ना आ पाए और कार्बन डाइऑक्साइड तो ये खुद जनरेट कर लेंगे और रोशनी भी इस रूम में देने की ज़रूरत नहीं होती है। तो देखिए इस प्रकार ये हमारे सारे बैग अभी फ्रूटिंग रूम में जाने के लिए तैयार हो गए हैं और अभी एक आध दिन में ही इसको हम शिफ्ट कर लेंगे। देखिए हमने इसमें हर बैग को किस डेट में इसका स्पॉनिंग हुआ है, जैसे आप देखिए सामने वाले बैग में सोलह बारह लिखा हुआ है और ये फ्लोरिडा प्रजाति है oyster की। तो हर बैग में हमने इवन इसकी कौन-कौन सी डिटेल्स इसमें मेंशन किया हुआ है, डेट और कौन सी प्रजाति है, फ्लोरिडा है, ऑस्ट्रेटस है, सजोर काजू है। और ये देखिए ये हमारा हाइग्रोमीटर है जो कि अभी टेम्परेचर दिखा रहा है 19.1 डिग्री सेंटीग्रेड और जो मॉइस्चर लेवल है 82 है, जो कि सही है, इतना ही लगभग चाहिए होता है। वैसे माइसिल रन के लिए अगर ये 22-23 होता तो बहुत अच्छी बात थी, पर क्योंकि बाहर अभी दिसंबर जनवरी का फर्स्ट वीक है तो टेम्परेचर को मेंटेन करना थोड़ी सी दिक्कत वाली बात है। फिर भी इतने बिना उसके लाइट कंट्रोल के भी हमने इसको मेंटेन कर पाए हैं, ये बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा ये देखिए ये oyster स्टेटस का स्टेटस है ये। ये हमने इसकी जो स्पॉनिंग की थी बीस बारह को की थी। इसका माइसिलियम रन करने में थोड़ा टाइम लगता है, तो ये सारे बैग रखे हुए हैं, आप देखिए सामने। इसका माइसिलियम अभी थोड़ा डिले हो रहा है, पर उम्मीद है कि आने वाले पंद्रह बीस दिन के अंदर इसका माइसिलियम भी रन कर जाएगा और फिर इसकी भी फ्रूटिंग स्टेट आ जाएगी। तो ये भी अच्छा है कि पहले फ्लोरिडा आए, फिर हमारा जो कन, वो जो है प्रोडक्शन है कंटिन्यू रहेगा। जब फ्लोरिडा ख़त्म होने वाला होगा तो ये ऑस्ट्रेटस शुरू हो जाएगा। और ये देखिए Oyster सजोर काजू है, ये गर्मियों का मशरूम है, पर ट्रायल के लिए मैंने लगभग पचास किलो भूसे में इसको भी लगाया है। तो टेम्परेचर तो अभी इसके हिसाब से काफ़ी कम है, बट कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा होने में दिक्कत आता, कम में बहुत ज़्यादा इशू नहीं आएगा। तो देर सवेर ये भी अभी माइसिलियम का स्टार्ट होगा, तो ये हमारा फिर ये मार्च अप्रैल तक ये खिंच जाएगा ये। तो इस प्रकार हमारा ये अभी पंद्रह दिन, अगले पंद्रह दिन से और अगले करीब साठ सत्तर दिन का प्रोडक्शन का इंतज़ाम हो गया है हमारा। ये कंटिन्यूस बैक टू बैक चलता रहेगा और फिर आने वाले पंद्रह बीस दिन बाद फिर एक लॉट हम इसका लगा देंगे oyster का, ताकि प्रोडक्शन कंटिन्यू रहना चाहिए, ताकि आपका जो कस्टमर है उसको मशरूम मिलता रहे रेगुलर बेसिस पे। अभी इसमें बस ये देखिए बैग माइसिलियम बहुत अच्छा रन किया हुआ है इसमें। बस एक दो दिन में इसके पिन हेड भी आ जाएंगे, उससे पहले हम इसको शिफ्ट कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए हमारे जो बोतलों में भी हमने जो स्पॉनिंग की थी उसमें भी अच्छा माइसिलियम रन कर रहा है। लगभग इस रूम में लगभग तीन सौ बैग हैं। ये सबसे लास्ट में जो स्पॉनिंग किया था पच्चीस बारह, पच्चीस दिसंबर को, ये वो बैग हैं। ये भी चल रहा है अभी, अभी पंद्रह दिन लगभग हो गए हैं। तो मैं समझता हूँ अभी शायद दस दिन और लग जाएंगे इसके माइसिलियम में, क्योंकि टेम्परेचर थोड़ा डाउन है। चौबीस डिग्री पच्चीस डिग्री चाहिए, तो यहाँ पे अभी अट्ठारह, रात को तो दस और बारह भी चला जाता है टेम्परेचर यहाँ का। तो उस हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा डिले होगा पर हो जाएगा। ओके दोस्तों, thank you very much. और अगर आपको ये वीडियो समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, तो इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक दो दिन बाद, आपका पिनहेड स्टेज में आपको मैं दिखाऊंगा इसका। Okay bye, take care.